नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, Old Germany is return, पुराना जर्मनी लौट आया है। जर्मनी ने अब से कुछ मिनटों पहले ऐसे दो बड़े ऐलान कर दिए हैं जिससे कि पूरी दुनिया हिल गई है। दरअसल अब से कुछ मिनटों पहले जर्मनी के नए चांसलर ओलाफ ने दो ऐलान किए हैं। इसमें एक छोटा है लेकिन दूसरा बहुत बड़ा है। पहले छोटे वाला सुन लेते हैं। सबसे पहले तो चांसलर ने यह कहा, जर्मनी तत्काल करीबन 1000 एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलें भेज रहा है यूक्रेन की सेना को। इसके अलावा 500 स्टिंगर मिसाइलें भेजी जा रही हैं। इसके अलावा एयर टू ग्राउंड रॉकेट भी भेजे जा रहे हैं ताकि यूक्रेन की सेना डटकर रूस का मुकाबला कर सके और जरूरत पड़ी तो और हथियार भेजे जाएँगे। लेकिन इसके बाद जो कहा उसने तो सबको हिलाकर रख दिया। दरअसल जर्मनी ने ऐलान ये आज कर दिया है कि वो अपनी जीडीपी का दो प्रतिशत अपनी सेना पर हर साल खर्च करेगा। और ये कितनी बड़ी रकम है, करीबन 100 बिलियन यूरो, यानी कि 113 बिलियन डॉलर। और इस ऐलान के साथ ही जर्मनी का रक्षा बजट अमेरिका और चीन के बाद दुनिया में तीसरे नंबर पर आ चुका है। उदाहरण के लिए भारत का रक्षा बजट करीबन 70 बिलियन डॉलर है। भारत से भी करीबन 45 बिलियन डॉलर ज्यादा खर्च करेगा जर्मनी अपनी सेना पर। और ऑलरेडी हर साल वो करीबन 55 बिलियन अपनी सेना पर खर्च कर देते हैं। उनकी सेना बहुत अच्छी है, भले संख्या बल में उतनी बड़ी ना हो, लेकिन क्वालिटी में जर्मन सेना बहुत टॉप नॉच मानी जाती है। सोचिए इतनी बड़ी रकम जब जर्मनी खर्च करेगा तो उनकी सेना कितनी ज्यादा एडवांस, कितनी लीथल हो जाएगी। एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि जर्मनी ने ऐलान तो 113 बिलियन का किया है, लेकिन आप इसे 150-200 बिलियन मानकर चलिए। इसके पीछे ठोस कारण है। कारण ये कि जर्मनी सारे हथियार खुद बनाता है। इसका फायदा ये होता है कि जब आप हथियार दूसरों से खरीदते हैं ना, तो आपकी लागत एक रुपये आती है और दूसरा देश आपको डेढ़ या दो रुपए में बेचता है। यानी कि आप खर्च तो ज्यादा कर रहे हैं लेकिन आपको हथियार कम मिलते हैं। लेकिन जब आप सारे हथियार खुद बनाते हैं, जैसे कि जर्मनी बनाता है, तो आपको सारे हथियार आधी कीमतों पर मिलते हैं, क्योंकि आपको प्रॉफिट थोड़ा ही कमाना है, आपकी खुद की फैक्ट्री बना रही है। इसीलिए ये जर्मनी का एक बहुत बड़ा फैसला माना जा रहा है। ये जर्मनी के इस ऐलान से अमेरिका बहुत खुश है। क्यों? क्योंकि अमेरिका पिछले पांच छह सालों से डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में भी और अब बाइडन के कार्यकाल में भी सभी यूरोपियन देशों को कह रहा था कि आप अपनी सेना पर ज्यादा खर्चा कीजिए, अमेरिकी सेना आपको कब तक बचाएगी। लेकिन ये सुनने को तैयार नहीं थे। लेकिन जब अब खतरा इन्हें अपने सर पर मंडराता दिख रहा है तो ये सारे यूरोपियन देश अब जाग चुके हैं। वहीं पुतिन के लिए ये बहुत बड़ी मिसकैलकुलेशन है, क्योंकि उन्होंने सोचा था कि ये सारा मामला सिर्फ यूक्रेन तक सिमट कर रह जाएगा, लेकिन वो यूरोप जो बटा हुआ था, वो नाटो जिसका एक देश पूर्व की तरफ भागता था, दूसरा देश पश्चिम की तरफ भागता था, यानी कोई यूनिटी नहीं थी, उस पूरे नाटो समूह को एकजुट कर दिया है, पूरे यूरोप को एकजुट कर दिया है। सोवियत यूनियन के बाद पहली बार ऐसा देखा जा रहा है कि यूरोप के अंदर इतनी ज़्यादा एकता आ चुकी है। और आप चाहे माने या ना माने, सत्य तो यही है कि यूरोप की एकजुटता ने ही सोवियत यूनियन का विघटन करवा दिया था। हालाँकि इस पूरे एनालिसिस पर आपका क्या मानना है, कमेंट करके ज़रूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.